आगामी कार्यक्रम प्रायोजित किया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।
यह आपका काम नहीं है कि संसार में हर किसी को खुश रखे इस कीमत पर कि परमेश्वर की अवहेलना करना और इस प्रक्रिया में स्वयं को खो देना। ये समय है उस जीवन को जीने का जो परमेश्वर चाहते हैं कि आप जिएँ और ऐसे व्यक्ति बने जो परमेश्वर चाहते हैं कि आप बने। आपको मेरी नई ज्वेलरी अच्छी लगी? आप आज रात पूरी रात इसे देखने वाले हैं और आप सोच रहे हैं दुनिया में क्या है। खैर, क्या आप जानते हैं मैं तंग आ चुकी हूँ लोगों से ये सुनते कि मैं व्यस्त हूँ एक बहाने की तरह। <laughs> उन चीज़ों को न करने पर जो उन्हें करनी चाहिए, जैसे कि अपने आप की देखभाल करना, लोगों से प्यार करना, उनके साथ समय बिताना, <laughs> पहली बार में चीज़ों को सही करना, परमेश्वर के साथ समय बिताना। हेलो, घर में कोई है? मैं व्यस्त हूँ, मुझे कसरत करना अच्छा लगता है, लेकिन मैं व्यस्त हूँ, मुझे वो करना है, पर मैं बहुत व्यस्त हूँ। आप जानते हैं मुझे अच्छा खाना पसंद है, लेकिन मैं बस मैं बस इतना व्यस्त हूँ कि अच्छा खाना नहीं खा सकता, अच्छा खाना नहीं बना सकता। मैं बस इतना व्यस्त हूँ कि अपनी चेक बुक को बैलेंस करने के लिए मुझे ज़रा भी आइडिया नहीं है कि मेरी ज़िंदगी में क्या हो रहा है। मैं बस मैं बस इतना व्यस्त हूँ। और परमेश्वर ने कभी एक बार भी हमें व्यस्त रहने को नहीं कहा है, उन्होंने हमें फलदार रहने को कहा है। मैं कह सकती हूँ कि व्यस्त होना बहुत बार हमें दूर रखता है फलदायी होने से, इसलिए मुझे लगता है हमें अपने आप से पूछना चाहिए कि हम किस में व्यस्त हैं, हम क्या कर रहे हैं, हम सच में व्यस्त हैं? परमेश्वर चाहते हैं कि हम व्यस्त बने रहें या हम फंस जाते हैं इसी तरह किसी चीज़ में जो हम पर ज़्यादा ज़ोर से चिल्लाते हैं। क्या कोई सहमत है? क्या आप तंग नहीं आ जाते दिन की समाप्ति पर और ये महसूस होते कि आप किस तरह से जी रहे हैं? आप बहुत ज़्यादा व्यस्त हैं, लेकिन आपको कुछ करना है जो आप नहीं कर रहे हैं, जो परमेश्वर चाहते हैं कि आप करें। कोई यहाँ पर है जो मुझे समझ रहा हो? ठीक है, मैं परमेश्वर से प्रार्थना कर रही हूँ कि कुछ करें। <laughs> मैं ये पूरी रात कर सकती हूँ। आप इसे ठीक कर सकते हैं और कोई नहीं। मुझे ये सब काम करना पड़ता है। एक व्यक्ति पागल हो जाएगा मेरे जैसा जीवन <laughs> जीने की कोशिश में, मेरा मतलब है पवित्र आत्मा ने मेरे साथ बात की और कहा, तुमने अपना कार्यक्रम बनाया और तुम्हें ये पसंद नहीं है, इसे बदल दो। हम्म, अब आओ भी, मैं चाहती हूँ आज रात कुछ लोग कुछ हद तक कुछ पाएं। ये परमेश्वर की इच्छा नहीं है कि हम हर समय निराश रहें, तनाव में रहे, हर दबाव में और हर काम जिसकी हमने अपेक्षा की उसके बारे में बड़बड़ाते और शिकायत करते रहे। किसने ये कहा कि आपको सब कुछ करना चाहिए, कि हर कोई उसे करने की आपसे अपेक्षा रखता है? क्या इसके लिए आप कोई वचन ढूंढ सकते हैं? नहीं, सच्चाई ये है, बाइबल हमें सिखाती है कि हमें पवित्र आत्मा के नेतृत्व का अनुसरण <laughs> करने की जरूरत है। परमेश्वर को खुश करने वाले बनो, न कि मनुष्य को खुश करने वालों। मनुष्य को खुश करने वाले बनो, न कि मनुष्य को। आमीन। इसलिए पूरा सप्ताह हम बात करने वाले हैं अलग तरीकों से, चार अलग तरीकों से इस पर आए हैं, इस उपयोगी जीवन के बारे में जो संतोषजनक और संतुष्ट हो सकता है। एक जहां आप बिना पछतावे के रह सकते हैं, जहां उम्मीद से हमारे पास ज़्यादा दिन हो सकते हैं जब हम रात में बिस्तर पर जाते हुए ये पछतावा न करें कि हमने क्या किया। ऐसा नहीं कि हम कभी भी सही हों, लेकिन हम उस हद तक बढ़ सकते हैं जहां हम बाहरी प्रभावों को हर समय अपने को नियंत्रित करने न दें। हमें ऐसे उद्देश्य को ढूंढना है जो हम पूरा कर सके और हम अपने जीवन के अंत तक आ सकते हैं, एक विरासत छोड़ने और वापस नहीं देखने और केवल पछतावे के कि हमने उस समय में जो हमारे पास था कुछ अलग चीज़ों को क्यों नहीं किया। मैं आपसे अपना समय समझदारी से इस्तेमाल करने को कह रही हूँ। हाँ, अच्छा लगता है, ठीक है। और मैं इसे इस पूरा सप्ताह पहन रही हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप ये कहना बंद करें <laughs> हर चीज़ के लिए एक बहाने की तरह कि आप वो नहीं कर रहे हैं जो आपको करना चाहिए। मैंने एक साल में वो काम नहीं किया, क्या हो रहा है? ओह, आप जानते हैं मैं बहुत व्यस्त हूँ। पिछले मैं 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 छह महीनों से चर्च नहीं गई। क्यों? क्योंकि मैं बहुत व्यस्त हूँ, मेरे जीवन में बहुत तनाव था और बहुत सी चीज़ें चल रही हैं। <laughs> दो महीने से आप जिम में नहीं दिखे। ये सोचता था कि नियमित रूप से आप व्यायाम करेंगे, पर नहीं, मैं बहुत व्यस्त हूँ। क्या करने में व्यस्त हैं? पूरा वजन वापस पाने में और कम न करने में। <laughs> इस सप्ताह हम गुजर रहे हैं और देख रहे हैं कि क्या होने वाला है। और मुझे लगता है ये हमारा सबसे बड़ा बहाना है। मैं व्यस्त हूँ और परमेश्वर ने कभी हमें व्यस्त होने के लिए नहीं बुलाया। सवाल यह है कि क्या आप अच्छा फल दे रहे हैं? जीवन का परिणाम क्या है? क्या हम जीवन जीने की कोशिश कर रहे हैं, बस केवल दिन गुजार रहे हैं, या हम असल में ऐसा जीवन जी रहे हैं जिस पर हमें गर्व हो कि हमें संतुष्टि और संतोष महसूस करते हों और इसे समझ लें कि हम पूरा आनंद ले रहे हैं जो भी जीवन हम जी रहे हैं। <laughs> वाओ। अब आप समय को अलग तरह से देखते हैं जैसे आपकी उम्र बढ़ती है और मैं, मेरा मतलब है मैं आपसे ये वादा करती हूँ, हमारे पास यहाँ दस साल से नीचे के बच्चे और हमारे पास लोग हैं जो बहुत अधिक परिपक्व हैं। हम अपने घर में बूढ़े शब्द का इस्तेमाल नहीं करते, वे बहुत अधिक परिपक्व हैं और मुझे नहीं पता कि कोई तरीका है किसी को जो अपने बीसवें में है ये सोचने से रोकने का कि उनके पास दुनिया भर का समय है, पर ये सच्चा है कि कोई नहीं जानता कि हमारे पास कितना समय है। समय है और हमें हर दिन का हिसाब रखने की ज़रूरत है। मैं नहीं सोचती ये समय की बर्बादी है। समय एक बहुत ही आनंददायी उपयोगी चीज़ है। हमारे पास एक सा समय, हर कोई सोचता है कि उसके पास बहुत ज़्यादा है, लेकिन नहीं, सबके पास एक सा समय है। इसलिए जब उन्होंने हमें दिन के 24 घंटे, सप्ताह के सात दिन, साल के तीन सौ पैंसठ दिन दिए, तो स्पष्ट है वो कह रहे हैं ये वो समय है जिसकी ज़रूरत है हर चीज़ को पूरा करने के लिए जो मैं चाहता हूँ कि आप करें। आपके पास समय होगा संतुलित जीवन जीने का। आप काम करेंगे, लेकिन आप आराम करेंगे, आप खेलेंगे, आप आराधना करेंगे, आपके पास रिश्तों के लिए समय होगा। पूरा जीवन संतुलन में हो सकता है, हर चीज़ के लिए भरपूर समय है। तो ये कहना बंद करें मेरे पास ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं है। अगर हम कुछ कहना चाहते हैं तो आइए ये कहते हैं मैं अपना समय <laughs> हम्म, <laughs> इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये कहना सही होगा। मुझे लगा मैं एक मसीही सभा में आ रहा था किसी का उपदेश सुनने के लिए। अगर यीशु समय के बारे में क्या कहेंगे? आप जानते सब उपदेशक में ये बात करता है हर चीज के लिए समय के बारे में, सूरज के नीचे हर काम के लिए, धरती पर हर काम के लिए जन्म का समय है, मृत्यु का समय है, रोने और विलाप करने का समय, हंसने का समय, पूरी तरह से समय हर चीज के लिए। सिर्फ एक ही समय जो मैं नहीं देखती कि समय है समय बर्बाद करने के लिए, ये लिस्ट में नहीं है। <laughs> ये नहीं कहता और वो वहाँ समय है बर्बाद करने के लिए। आप जानते हैं, एक दिन मैंने स्वयं को ये कहते सुना, मुझे ऐसा महसूस होता है जैसे मैं बहुत समय बर्बाद कर रही हूँ और मैंने किसी चीज़ का नाम लिया जो मुझे लगा उसे करने में बहुत समय बिताती हूँ और जब मैंने ये कहा तो ये जैसे मेरे कानों में वापस गूंजने लगा। हाँ, मैं उस पर ज़्यादा समय बिता रही हूँ, मैं इसे खर्च नहीं कर रही। उसी तरह जैसे हम अपना पैसा खर्च करते हैं, हम अपना समय खर्च करते हैं और आप जानते हैं जब आप अपना पैसा खर्च करते हैं तो आपको पैसा वापस नहीं मिलता, तो ये बिल्कुल उसी तरह है। और हमें अपने समय को इसी तरह से देखना चाहिए कि हम अपना समय खर्च कर रहे हैं और एक बार खर्च कर दिया तो हमें इसे वापस लेने का कोई हक नहीं, तो हमें इसे इसी चीज़ पर खर्च करना चाहिए जो हमारे जीवन में अच्छा फल लाए। ये कॉन्फ्रेंस इसी मुद्दे पर है। आप में से बहुत मुश्किल से यहाँ आए हैं, आप राज्य के किसी दूसरे हिस्सों से या ड्राइव करके आए हैं या फिर किसी दूसरे राज्य से आए हैं, आप किसी होटल में रुकने के लिए पैसे दे रहे हैं, आपने काम से छुट्टी ली है। जब आप में से शायद कुछ को ये नहीं करना पड़ा क्योंकि आप नज़दीक ही रहते हैं, लेकिन यहाँ आने के लिए आपने एक शाम खर्च की। आप में से कुछ यहाँ अन्य मीटिंग्स के लिए भी हैं, आप ये करने के मूड में हैं। अब आप समय दे रहे हैं, लेकिन आपको क्या मिलने वाला है? खैर, आप तरोताज़ा हो जाएँगे। <laughs> आप में से कुछ बचाए जा रहे हैं, मेरा मतलब है आप में से कुछ ने <laughs> समय खर्च किया यहाँ आने में और आपको एक पूरा नया जीवन मिलने वाला है। आपके पास क्षमा के लिए समय होगा। आप में से कुछ परमेश्वर को सुनेंगे उस बारे में जिससे वास्तव में परमेश्वर से आपको सुनने की जरूरत है। कुछ नए दोस्त बनाएँगे, कुछ परमेश्वर से चंगा होने के लिए प्रार्थना करेंगे। आप में से कुछ इस सत्य को पाएँगे जो आपको आज़ाद कर देगा। हर कोई, मेरा विश्वास है, प्रोत्साहित किए जाएगा कि मैं अपना समय ये सब करने में बिता रहा हूँ और जब मेरा काम हो जाएगा मैं थक जाऊँगी, ओह, लेकिन मैं बहुत संतुष्ट हो जाऊँगी। इस भावना से बढ़कर और कोई मेरे लिए ज़्यादा संतुष्टिदायक नहीं है कि यहाँ से कोई कॉन्फ्रेंस मुझे बाहर ले जा रही है और मैं फलदायी जीवन पा रहा हूँ। मैं आपको बताऊंगी तकलीफ क्या है जब आपका शरीर थका हो, एक निराश मन, निराश भावनाएं और एक असंतुष्ट आत्मा। अब ये एक तरह की थकान है जिसे हम छोड़ना चाहते हैं। यीशु ने हमें ज्ञान दिया है, हमारे अंदर परमेश्वर का ज्ञान है। इसलिए मैं आपसे पूछती हूँ, क्यों इतने ज़्यादा लोग इतने निराश हैं, ऐसे जीवन जी रहे हैं जो नियंत्रण से बाहर है, इतना ज़्यादा समय बर्बाद करते हैं, इतने अधिक तनाव और इतने अधिक दबाव में हैं? क्यों? क्योंकि हम उन सब आवाज़ों को सुनते हैं सिवाय परमेश्वर की आवाज़ के। और मैं आपको बता सकती हूँ, यदि आप अपने जीवन में शांति चाहते हैं तो शायद इसे पाने के लिए आपको कुछ लोगों को नाराज़ करना पड़ेगा। मैं कमरे के इस हिस्से में बैठे लोगों के लिए ज़्यादा कोशिश करूँगी। मैं समझती हूँ आप सोच रहे हैं, लेकिन ये सच है। यदि आप अपने जीवन में शांति चाहते हैं, आपको कुछ लोगों को ना कहना होगा जो हाँ सुनना चाहते हैं और इसे पसंद नहीं करेंगे और वे इसे समझेंगे नहीं, लेकिन ये आपका काम नहीं है कि संसार में हर किसी को खुश रखे इस कीमत पर कि परमेश्वर की अवहेलना करना और इस प्रक्रिया में स्वयं को खो देना। आप समय है उस जीवन को जीने का जो परमेश्वर चाहते हैं कि आप जिए और ऐसे व्यक्ति बने जो परमेश्वर चाहते हैं कि आप हों, और वे लोग जो सचमुच आपसे प्रेम करते हैं, यदि वे सचमुच आपसे प्रेम करते हैं और वे सचमुच आपसे संबंध रखना चाहते हैं और वे केवल आपका इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, वे संतुष्ट हो जाएँगे जब आप उन्हें जवाब देते हैं। मुझे लगता है जैसे परमेश्वर इसे करने में मेरा नेतृत्व कर रहे हैं। यदि आपका कोई दोस्त है जो आपके इस जवाब से संतुष्ट नहीं हो सकता, तो वो बहुत ही भौतिक दोस्त है जो शायद स्वयं भी परमेश्वर को नहीं सुनते हैं। <laughs> एक पार्टी का मतलब है बहुत सारा मजा। आप जानते हैं, मैं जानती हूँ आप मेरा जाना पसंद करेंगे, लेकिन मैं बस नहीं जा सकती। मुझे बस ऐसा नहीं लगता जैसे ये मेरे लिए समझदारी का काम है। मेरे पास और भी अन्य काम है जो मुझे करने हैं। आप जानते हैं, वास्तव में यदि आप अपने जीवन में शांति चाहते हैं तो आपको कुछ चीज़ों के लिए ना कहना होगा बजाय सर झुकाकर हाँ कहने के। आप पीछे छूटना नहीं चाहते हैं, आप इसका हिस्सा होना चाहते हैं, आप चीज़ों के बीच में होना चाहते हैं, आप जानना चाहते हैं कि क्या चल रहा है। मैं आपके बारे में नहीं जानती, लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जो बस जानना चाहते हैं क्या हो रहा है। मैं केवल जानना चाहती हूँ क्या हो रहा है, शांति चाहिए। वू! मैं वास्तव में न जानने में ही इतने दिनों से खुश हूँ। इसलिए मैं नहीं चाहती कि आप केवल ये देखने आए कि मैं कैसे दिखती हूँ जब मैं टीवी पर नहीं हूँ। मुझे नहीं पता, केवल किसी इवेंट के लिए मैं चाहती हूँ कि हर कोई जो इस सप्ताहांत यहाँ आया है उनका एक माइंडसेट हो और वो परमेश्वर को जाने, वो अहम है और ये मेरे जीवन के लिए उपयुक्त है। और मैं वास्तव में सुनने के लिए हूँ। शायद कुछ नोट्स भी लूँ, यदि नहीं इस सीरीज़ की रिकॉर्डिंग खरीद लूँ ताकि आप इसे बार बार सुन सकते हैं, क्योंकि यदि ये कुछ है जिसकी आपको ज़रूरत है, यदि आपको इस क्षेत्र में जीवन बदलने की ज़रूरत है, या आप में कुछ ऐसे लोग हैं जो टीवी पर देख रहे हैं, आप तो जैसे मैं, क्या तुम मुझसे बात कर रही हो, फिर आपको रिकॉर्डेड मैसेज लेने के बारे में सोचने की ज़रूरत है कि आप इसे बार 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 सुन सकें और अपने जीवन में कुछ बदलाव ला सकें। और एक ही तरीका है कि हम वास्तव में कुछ भी प्राप्त करते हैं ध्यान के द्वारा, और ध्यान का मतलब है इसको दोहराना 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 दोहराना, जब तक कि ये वास्तव में केवल जानकारी नहीं लेकिन रहस्योत्पादन हो जाए। देखिए, हम <laughs> हम आज्ञाकारिता के हमारे स्तर से नहीं आगे शिक्षित हैं। मेरा मतलब है, कितनी बार उदाहरण के लिए हमें सुनने की ज़रूरत है लोगों को क्षमा करो जो तुम्हें चोट पहुंचाते हैं। मेरा मतलब है वास्तव में वास्तव में आपको इस पर संदेश की ज़रूरत नहीं है। मेरा मतलब है मैं एक और उपदेश दे सकती हूँ और आप सबको फ़ायदा होगा, लेकिन आपको एक और की ज़रूरत है। लेकिन ये हमारी मदद नहीं करेगा जब तक कि हम इसे न करें। अगर आप सच जानना चाहते हैं, मुझे लगता है कभी-कभी आज हम ये बहुत ज़्यादा उपलब्ध महसूस करते हैं और मुझे आप सुनते हैं आज रात पूरी तरह। आप मुझे सुन सकते हैं कल रात, शनिवार सुबह, आप अगले हफ्ते भी सुन सकते हैं, आप मुझे टीवी पर भी देख सकते हैं, आप चर्च जा सकते हैं रविवार सुबह को किसी दूसरे को सुन सकते हैं, अपना रेडियो ऑन करें, किसी और को सुने। मेरा मतलब है आप किसी को भी सुन सकते हैं। बहुत कुछ यहाँ पर उपलब्ध है वचन के बारे में, परमेश्वर पर। लेकिन प्रक्रिया में हमें किसी चीज़ के साथ अधिक जुड़े रहने की ज़रूरत है। ये कहने के लिए <laughs> वो है उपयोगी जीवन। मैंने परमेश्वर के प्रेम का एक व्यक्ति की तरह पूरे एक साल तक अध्ययन किया और मैं आपको क्या बताना चाहती हूँ, ये एक रहस्य है मेरे जीवन में जिसे शैतान कभी मुझसे नहीं ले सकता। और ये मेरे प्रतिदिन के जीवन में मेरी मदद करता है। ये मेरी मदद करता है दंडित न होने में जब मैं पाप करती हूँ। ये मेरी मदद करता है अपराध पर समय न बर्बाद करने में। ये मेरी मदद करता है जब मेरे जीवन में अप्रत्याशित तूफान आते हैं और मेरी उत्तेजनाएं और परेशानियां हैं जिन्हें मैं समझती नहीं। मुझे हर चीज़ को समझने की ज़रूरत नहीं क्योंकि मैं जानती हूँ ये मुझसे प्रेम करते हैं। और इसलिए मैं आपको केवल एक उदाहरण के रूप में दे रही हूँ कि हमारे पास यहाँ बहुत हैं। लेकिन एकमात्र तरीका जिसे यहाँ नीचे लाना है, यदि हम एक चीज़ पर बहुत ज़्यादा समय बिताते हैं एक समय पर, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता यदि आपने अपनी पूरी बाइबल पिंक, ब्लू, रेड और येलो से अंडरलाइन की। इसका ये मतलब नहीं कि हमें ये पता है क्योंकि हमने उसे रंगा हुआ है। <laughs> इससे पहले कि मैं पवित्र आत्मा से भरी मसीह बनती, मैंने कभी बाइबल में नहीं लिखा था। आप जानते हैं, मुझे लगता है ये बहुत पवित्र है, इसमें लिखा जाए। मुझे नहीं पता, मैंने ये कभी नहीं किया। और आप जानते हैं, जब कुछ वचन और विश्वास मिल गया, अधिक करिश्माई चर्चेज हर कोई अपनी बाइबल में लिखता है और मैंने सोचा ये अच्छी बात है। बिल्कुल इसके जैसा हम बैठ कर हर चीज़ से रंगते हैं, ऐसे लाइन करते हैं, वैसे लाइन करते हैं और आपको वो बुक खोलनी होती है जो आप पढ़ना चाहते हैं। तो या जब पास्टर कहते हैं कि एक विशेष अनुच्छेदन खोलो और आप इसे खोलते हैं, वाह, मुझे ये वाला पता है। हम कभी कुछ नहीं जानते जब तक कि हम ये स्वीकार करें कि हम कितना कुछ नहीं जानते। अफसोस कि हम कितना थोड़ा जानते हैं और मुझे लगता है कि हमें इसके साथ जुड़े रहने की ज़रूरत है जब तक कि हम अपने जीवनों से बेवजह के तनावों को निकाल न दें, क्योंकि Yesu ने कहा, हे सब परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ। और शायद उन्होंने ये भी कहा हो, तनाव से घिरे, मैं तुम्हें विश्राम दूँगा। विश्राम। और उन्होंने कहा है क्योंकि मेरा बोझ हल्का और उठाने में सहज है। हमें सिर्फ जीवित रहने की कोशिश में हर दिन अपने को घसीटते हुए नहीं चलना चाहिए। हर उस पर थोड़ा समय देने की ज़रूरत नहीं जो ज़्यादा ज़ोर से हम पर चिल्लाता है। बहुत से लोग अपने जीवन का आनंद नहीं लेते हैं, क्योंकि मैंने भी उनमें से एक को देखा है। मैं आपको बताती हूँ, मैं इस राह पर चल चुकी हूँ और मैं व्यस्त थी और मैं हर चीज़ के लिए, यही मेरा कहना था। खैर, मैं बहुत व्यस्त हूँ, मैं बहुत व्यस्त हूँ, मैं बहुत व्यस्त हूँ। किसी को इतना व्यस्त नहीं होना चाहिए। लेकिन क्या किसी ने मेरे साथ को पकड़ने की कोशिश की है? तो ये व्यस्तता का दोष नहीं है, चाहे जो भी व्यस्त हो। ये शैतान का भी <laughs> दोष नहीं है, क्योंकि हमारा उस पर शक्ति और अधिकार है अगर वो हमारे जीवन को चलाता है, क्योंकि हमें उसे रोकना नहीं आया। ये मेरे लिए एक टीचर के नाते बहुत दिलचस्प है, ये देखना कि लोग कैसे प्रतिक्रिया करते हैं जब आप कोशिश करते हैं कि जिम्मेदारी ले वो।
यदि मैं कहती हूँ, मैं वो रहा शैतान। ओ बॉय, और हर कोई उत्तेजित हो जाता है। <laughs> परमेश्वर पर भरोसा रखे और वो हमें चमत्कार देंगे। है। हम मीटिंग की समाप्ति पर मुफ़्त संसाधन लेने वाले हैं। मेरा मतलब है मसीह उग्र हो जाते हैं जब आप मुफ़्त में चीज़ें बांटते हैं। बस उस मीटिंग का हिस्सा ना बने, लेकिन अगर कहें अब ये तो एक समस्या है और इसे ठीक करना आपकी ज़िम्मेदारी है पूरी। <laughs> हम आज एक बुरे समाज में रहते हैं जो किसी भी चीज़ की ज़िम्मेदारी नहीं लेना चाहता। और यह हमारे रहन सहन में नैतिक गिरावट का बड़ा कारण हो सकता है। हमें ज़िम्मेदारी लेने की इच्छा होनी चाहिए। तो मैं पूरी तरह से ये सीखने के हक में हूँ कि समय का उपयोग समझदारी से कैसे करें। मैं इस संदेश का इस्तेमाल कर सकती हूँ। तो अगर आप नहीं चाहते हैं तो मैं अपने आपको ही आज रात ये संदेश दूँगी। और परमेश्वर चाहते हैं कि हम अच्छा फल पाएँ, वो चाहते हैं हम अच्छा फल पाएँ। आप सभी जब यहाँ आपका समय ख़त्म हो जाए, आप एक विरासत छोड़ सकते हैं। और वास्तव में ऐसा करना आपका दायित्व है, क्योंकि एक और पीढ़ी आ रही है जो आपसे ये डिपॉजिट चाहती है, यदि उन्हें अपने जीवनों को उचित ढंग से जीना है तो। आमीन। खैर, मैं आप सबको प्रोत्साहित करना चाहती हूँ, मेरे अपने सहित इसे नज़दीकी से देखें कि अपने समय का उपयोग कैसे हो रहा है। और आइए परमेश्वर से पूछे कि ये क्या चाहते हैं, आप क्या करें, क्योंकि आप जानते हैं एक बार ये चला गया तो चला जाएगा। हमें निश्चित करना है कि हमें इसे बर्बाद नहीं करना है। आज हम आपको परमेश्वर का वचन भेंट कर रहे हैं जो हम हर दिन करते हैं। आप जानते क्यों? हमारे जीवन में वास्तव में कुछ भी बेहतर नहीं बदल सकता जब तक कि हम परमेश्वर के वचन में न जाएँ और सीखें कि वो क्या चाहते हैं और वो कैसे हमें सिखाते हैं। मैं अभी थोड़ी देर में वापस आऊँगी, सिर्फ़ कुछ पल के लिए कुछ अच्छी खबरें लेकर। मेरे साथ बने रहिए, मैं जल्द आऊँगी। इस साल के शुरू में हमने ये किया जिसे हमने थर्टी थर्टी चैलेंज कहा, और मूल रूप से ये क्या है, ये था हमने लोगों को तीस दिन का चैलेंज दिया एक प्रतिबद्धता बनाने के लिए कि वह हर रोज़ परमेश्वर के वचन का तीस मिनट के लिए अध्ययन करेंगे, और हमें नतीजे बहुत अच्छे मिले हैं। ढाई लाख लोगों ने इसे साइन किया। वाह, ये एक मिलियन लोगों का एक चौथाई है जो परमेश्वर के वचन का अध्ययन कर रहे हैं। साथ ही हमारे पास हैरान करने वाली गवाहियाँ भी आई। लोग अभी भी सैकड़ों साइन कर रहे हैं हर रोज़, और अभी आपके लिए भी देर नहीं हुई है ऐसा करने के लिए। मैं आपके साथ एक गवाही शेयर करना चाहती हूँ जो किम्बर्ली कॉलबिट की है, जो कुछ बताना चाहती। वो कहती है, मैं करीब बाईस साल के लिए बचा ली गई। जब मैं पहले बचाई गई, मुझे परमेश्वर का वचन ज़्यादा नहीं मिला। मैं लगातार सुनती थी, पढ़ती या परमेश्वर के वचन पर विचार करती थी और अपने जीवन को बदलने में इसका उपयोग करती थी। जैसे जैसे साल गुजरते रहे, मैंने धीरे धीरे परमेश्वर के वचन में समय बिताने से दूर होता महसूस किया। ये बहुत ही समय लेने वाला काम था जिसने मेरे लिए बहुत बड़ी जिम्मेदारी डाल दी थी खुद पर। तब मैंने थर्टी थर्टी चैलेंज के बारे में सुना। मैंने निर्णय लिया कि मैं तीस दिन तक तीस मिनट परमेश्वर के वचन के प्रति वचनबद्ध रहूँगी। वो मेरे लिए पूरी तरह से बदल देने वाला समय था। मुझे ऐसे लगता है जैसे मैं वापस आ गई। मैं जानती हूँ परमेश्वर हमेशा से वहाँ स्वयं को प्रकट करने और मेरे साथ बने रहने के लिए मौजूद थे, पर मैं कहीं गुम हो गई थी। मैं वापस आ गई हूँ। मैं आपको बता नहीं सकती कि कितना गजब था ये एहसास कि वो समय प्रार्थना और परमेश्वर के वचन में बिताना। कभी कभी ऐसा होता है कि जब टाइमर बजता है और मैं तीस मिनट ख़त्म हो जाते हैं, फिर भी मैं चाहती हूँ कि मैं कुछ और समय बिताऊं। बस वास्तव में इसी तरह की गवाही सुनना चाहती हूँ मैं तीस तीस चैलेंज का आइडिया देकर। एक बार फिर मैं आपको प्रोत्साहित करती हूँ कि ये चैलेंज लें, परमेश्वर के वचन को पहले रखें और देखें ये आपके जीवन में क्या फ़र्क लाता है। इसे तुरंत अपनाएँ।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए बहुत ही कीमती हैं, जितना कि आप जानते हैं। हम आपकी सराहना करते हैं और इस सेविकाई को दुनिया भर में संभव बनाने के लिए हम अपने दोस्तों और सहभागियों को धन्यवाद देते हैं। हम साथ मिलकर भूखों को खाना खिलाते हैं, गरीबों को कपड़े देते हैं और कई देशों में सुसमाचार बांटते हैं। अपना प्रार्थना निवेदन भेजने के लिए कृपया आज ही संपर्क कीजिए। हमारे स्रोतों के बारे में और भी जानिए। Joyce की सभाओं की सूची देखिए। हमारे साथ सहभागी बनने के लिए, क्योंकि हम दुनिया भर में मसीह के प्रेम को बांटते हैं।
इसका खर्च उठाया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।